kantola या फिर parore की ऐसी सब्ज़ी जिसको मैं एक ट्विस्ट के साथ बनाने जा रही हूँ, जिसको बच्चे भी मांग मांग के खाएंगे, बड़े तो खाएंगे ही खाएंगे, बहुत से लोग इसको पसंद नहीं करते हैं, पर जब इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत पसंद आएगा। तो 250 ग्राम मैंने यहाँ पे kantola लिया है और जिसके बहुत सारे नाम होते हैं। धो करके हम इनको चार क्या आठ पीसेस में कट करेंगे। तो ये थोड़े बड़े वाले हैं, इसके छोटे वाले भी आते हैं, तो आप अपने चॉइस के हिसाब से इसको कट कर सकते हैं। तो सभी parore कट गए हैं। अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में तेल गरम करेंगे और तेल के गरम होते ही अच्छा धुआं निकलने के बाद इनको हम सौते करेंगे, यानी कि हल्का फ्राई करेंगे। ये थोड़े से सख्त होते हैं, देर में गलते हैं। इनके बहुत सारे नाम होते हैं, जैसे कि meetha karela भी कहा जाता है और ये थोड़ा सा हल्का कड़वा होता है, ज़्यादा कड़वा नहीं होता है, हल्का होता है, पर बहुत इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं जो मैं आपको वीडियो में लास्ट में डिस्कस करूँगी। तो देखिए इस तरह से हमें बीच-बीच में इसको चलाते जाना है और करीब 80% तक इसको हम गला लेंगे। तो कुछ ऐसे स्पॉट से दिखाई देंगे। तो 10 से 12 मिनट का टाइम लगेगा। तभी मैंने धीमी आंच करके इसको ढाँक करके रख दिया। अब यहाँ पर काली सरसों के दाने हैं एक चम्मच, जिनको हल्का सा हम क्रश कर लेंगे। तो ये भी क्रश हो गए और इस तरह से कुछ बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है इसको, हमें दरदरा ही करना है। अभी मेरे पास है हाँ, कचरी, जिसकी अभी मैंने चटनी भी बनाई थी, तो इसको डालेंगे क्योंकि इसका टेस्ट होता है खट्टा, तो ये डाल देंगे। पर अगर आपके पास नहीं है तो नो वरीज़, आप कोई भी खट्टी चीज़ जैसे अमचूर पाउडर या फिर नींबू ले सकते हैं। अब तैयार करेंगे हम इसके लिए एक बढ़िया सा मसाला। मसाले में है एक बड़ा चम्मच पीनट्स यानी कि मूंगफली, एक छोटा चम्मच धनिया और दो हरी मिर्च हैं और थोड़ी धनिया के पत्ते हैं डंठल के साथ। और ये है सेव, जो बेसन वाले सेव आते हैं, नमकीन आती है वो है। आप चाहें तो भुजिया भी ले सकते हैं या फिर रोस्टेड चना भी ले सकते हैं थोड़ा। बस इनको कोसली ग्राइंड करेंगे और दरदरा सा पीसेंगे हम। अब यहाँ पर करीब इसको बारह तेरह मिनट हो गए होंगे और ये सॉफ्ट भी हो गए और अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। तो अब हम निकाल लेंगे इनको। तो इसका एक दूसरा नाम है जो कि खेकसी भी है। अब थोड़ा और तेल डालेंगे उसी कढ़ाई में और तेल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच ज़ीरा और ये जो हमने अभी मस्टर्ड सीड्स को दरदरा करके रखा था वो भी डाल दिया। इससे बढ़िया सा फ्लेवर आएगा हमारी सब्ज़ी में। तो मैंने करीब 200 ग्राम के बराबर प्याज ली होगी, तो प्याज इसमें थोड़ी सी ज़्यादा इस्तेमाल की है, करीब जो parore हैं उसी के बराबर है, थोड़ी सी उससे कम है। तो 250 ग्राम वो है और ये प्याज को गुलाबी होने तक तलेंगे, बहुत ज़्यादा भी फ्राई नहीं करेंगे। और अब जो हमने ये kantola को पका के रखा था वो भी डाल दिया, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और ये कचरी, कचरी नहीं है तो फिर आप अमचूर पाउडर डाल दीजिए। और इन सब चीज़ों को हम एक मिनट तक करीब भूनेंगे।
क्योंकि हमारे जो kantola है वो काफ़ी हद तक गल चुके हैं। अब मैंने नमक भी डाला है, तो नमक अभी मैंने थोड़ा सा कम डाला है और उसका भी रीज़न बताऊंगी आगे। अब इसको ढक करके पाँच छः मिनट तक धीमी आंच पर पकाएंगे। तो करीब पाँच मिनट हो गए होंगे और ये जो हमने मसाला तैयार करके रखा था उसको डाल देंगे और इसके साथ भी थोड़ी देर भूनेंगे इसको। तो क्योंकि मसाले में मूंगफली मिली हुई है, इससे थोड़ा सा सॉलिड सा है, इसलिए मिला देंगे इसको अच्छी तरह से और भूनते जाएंगे इसके साथ चलाते हुए। बहुत ही फ़ायदेमंद सब्ज़ी होती है ये और सिर्फ बरसात के सीज़न में होती है। थोड़ा सा पानी भी मैंने डाल दिया है और इसके साथ भी हम भून लेंगे। मानसून के सीज़न में पाई जाती है, तो जब भी आपको मौका मिले, अभी आजकल ये मिल रही है सब्ज़ी, ज़रूर बना के खाइए। और बहुत ही हेल्दी और बहुत पावरफुल सब्ज़ी होती है ये, सभी के लिए बहुत अच्छी होती है। तो अब है ट्विस्ट, तो ये डाला है मैंने मैगी मसाला, जो कि बच्चों का भी फेवरेट है। तो इस मसाले के पड़ते ही ये सब्ज़ी बच्चों की भी फेवरेट बन जाएगी। तो इसको भी डाल देंगे, इसीलिए मैंने नमक कम रखा था क्योंकि इस मसाले में थोड़ा सा नमक होता है। और अब इसको भूनेंगे सिर्फ एक मिनट तक के लिए, दो मिनट धीमी आंच पर ढक के रखेंगे ताकि स्टीम में ये थोड़ा सा पक जाए। और बस धनिया डाल देंगे कटा हुआ, मिक्स करेंगे। तो ये हमारी kantola की मसालेदार सूखी सब्ज़ी तैयार है, जो कि बहुत tasty बनी है और बहुत हेल्दी है। तो अब बात करें अगर हम हेल्थ बेनिफिट्स की, तो सबसे पहले आता है इसमें आयुर्वेद के हिसाब से इसमें बहुत हेल्थ बेनिफिट है। एक तो ये बहुत पावरफुल होती है, बहुत इसमें ताकत होती है, इसमें जो प्रोटीन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। इवन ये भी कहा जाता है कि मीट से ज़्यादा इसमें प्रोटीन होता है। और इसमें जो है तो हार्ट को ये हेल्दी रखता है, फाइब्रस होता है और आँखों की प्रॉब्लम जिन लोग को होती है उनके लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। जैसे स्क्रीन में बैठ के हम लोग काम करते हैं आजकल, तो उससे काफ़ी इचीनेस होती है और ये सब, तो उसके लिए भी अच्छा होता है ये। और साथ में बीपी के लिए, शुगर के लिए बहुत अच्छा होता है। तो मतलब टोटल ये एक बहुत ही सुपर वेजिटेबल है जिसको हमें ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए मानसून सीज़न में, क्योंकि उसी सीज़न में मिलती है ये। तो अगर आपको नहीं पसंद है तो ज़रूर इस तरह से एक बार बना के देखिए, आपको पसंद आएगी। तो उम्मीद करती हूँ आप ज़रूर बनाएंगे, खाएंगे और मुझे बताएंगे आपको रेसिपी कैसी।